बांगलादेश में नौकरी में आरक्षन को लेकर फैली अशान्ती के बीच प्रधानमंत्री कार्याल सेंट्रल बैंक और पुलिस की आधिकारिक वेब साइटें हैक हो गए है दर रेजिस्टेंस नामर के एक समूह द्वारा साइट हैक करने का दावा किया जा रहा है तीनों साइटों पर एक जैसा संदेश लिखा है जिसमें लिखा था Operation Hunt Down Stop Killing Students संदेश में आगे लिखा गया हमारे बहादूर छात्रों के शांतिपून विरोध को सरकार और उसके राजनितिक साथियों द्वारा कुरूर हिंस और हत्या का सामना करना पड़ा अब ये केवल विरोध नहीं है बलकी नियाय स्वतंतरता और हमारे भविष्य के लिए एक युद्ध बन जुका है बांगलादेश में आरक्षन में बदलाव की मांग कर रहे चात्रों के तरफ से बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है हिंसवा प्रदर्शन के बीच 18 जुलाई को प्रधान मंतरी शेख हसीना ने बी टीवी को इंटर्व्यू दिया था इस दोरान उन्होंने कहा था कि अगर स्वतंतता सेनानियों के बेटे पोत्य को आरक्षन नहीं मिलेगा तो क्या रजाकारों के पोते पोतियों को आरक्षन मिलेगा शेख हसीना के इस बयान ने हिंसव्यू की आग में घीर डालने का काम किया सेंकडो प्रदर्शनकारी बी टीवी ऑफिस के कैंपस में घुस गए और साठ से जादा गाडियां फूट डाली 19 जुलाई को प्रदर्शनकारी छात्रों ने नरसिंगडी जिले में एक जेल पर धावा बोला था सेंकडो कैदियों को जेल से छुडाने के बाद वहां आग लगा दी गई हिंसक प्रदर्शनों में 115 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है जबकि 3000 से जादा लोग हायल बता ले जा रहे हैं हिंसा की वज़ो से शिक्षन संस्थानों रेल्वे और इंटरनेट सेवाएं रोग दी गई हैं प्रधान मंतरी शेख हसीना की तरफ से छात्रों के इस विरोध प्रदर्शन और हिंसा पर लगाम लगाने के लिए सेना को भी तैनात किया गया है इतना ही नहीं किसी भी प्रदर्शन कारी को देखते ही गोली मारने के आदेश भी जारी किये गये हैं तमाम सरकारी कार्याले और ढाका उनिवर्सिटीज को बंद रखने के निर्देश दिये हैं चात्रों को हॉस्टल खाली करने के आदेश भी जारी हुए थे और सड़कों पर सेना तैनात है लाका समेथ कई जिलों में आंशिक कर्फ्यू लागू है लेकिन ये पहली बार नहीं है जब बांगलादेश में आरक्षन को लेकर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है इससे प पिछले महीने यानि कि जून की पांच तारी को बांगलादेश हाई कोट ने आरक्षन को लेकर दायरे की याचिका पर फैसला सुनाया हाई कोट ने सरकार के फैसले को रद्द करते हुए फिर से आरक्षन देने का आदेश दिया कोट के इस फैसले के खिलाफ एक जुलाई स धाका समेट कई जुलों में प्रदर्शन चुरू को चात्रों ने सरकारी नौकरियों में बांगलादेश मुक्ती संग्राम के सगे संबंदियों की आरक्षन रंद करने की मांग कर डाली बांगलादेश में स्वतंतता सैनानी यानि मुक्ती योधा के बच्छों और पोते- पोतियों को जो 30 फीज़ी आरक्षन दिया जाता है उसे घटा कर 10 फीज़ी करने की मांग की जारी है अलाकि पिछले दिनों बांगलादेश के सुप्रीम कोर्ट ने इस पर बड़ा फैसला सुनाया और कोर्ट ने सरकारी नौकरियों में आरक्षन को घटा दिया कोर्ट ने आदेश में कहा कि 93 फीज़ी सरकारी नौकरियों में योगिता की अधार पर भरती की जाएगे और 67 फीज़ी आरक्षित रहेगा इसका पांच फीज़ी हिस्सा स्वतंतता सेनानियों के परिवारों के लिए और इसके बावजूद अभी ये लड़ाई थमती हुई नजर नह हुआ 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 है